जैसा कि हम सभी जानते ही हैं कि अगर लाइफ में खोश रहना है तो शनी देव के किरपा हमारे उपर बरसनी चाहिए इसके लिए हम शनी देव को खुब मनाने की कोशिस भी करते हैं लेकिन अगर हम कहें कि आपको अब शनी देव को मनाने की जरूरत नहीं है तो क्या आप हमारा यकीन करेंगे जी हाँ शनी देव ने अपनी चाल बदली है जिसकी वज़ा से कुछ राशियों पर पूरी तरह से महरबान हो चुके हैं सिर्फ इतना ही नहीं शनी देव के किरपा इने राशियों पर आने वाले 11 सालों तक बरकरार रहेगा ऐसे में चलिए आपको बताते हैं कि आखिर किनकिन राशियों पर शनी देव की किरपा परसने वाली है पहला ब्रिशब राशी इस राशी के जातकों के लिए आने वाले 11 साल बहुत ही ज़्यादा सुखद रहेंगे इस राशी के जातकों के उपर शनिदेव पूरी तरह से महरबान हो चुके हैं आपको आने वाले 11 सालों तक किसी भी चीज की कोई कमी नहीं होगी बशर्ते आपको अपने जुबान पर लगाना होगा वरना आपको कई तरह की परिशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है दोसरा सिंग राशी इस राशी के जातकों का अब बुरा समय खत्म हो गया है क्योंकि इन पर शनिदेव महरबान हो चुके हैं और आने वाले 11 साल इनके लिए खुश्यों से भरा हुआ रहेगा अब तक जिस काम में भी आपको असफलता मिल रही थी आगे अब उन्ही कामों में आपको सफलता मिलेगी इनमें आत्म बिश्वास की कोई कमी नहीं होगी जिस चेज में आप हांत लगाएंगे उस चेज में सफल हो जाएंगे तीसरा करक राशी अगर आपकी राशी करक है और आपको अभी तक कई सारी परिशानियों का सामना करना पड़ा रहा है तो आगे आपका टाइम बहुत ही अच्छा होने वाला है। इस राशी के जातकों पर शनीदेव की अपार महिमा वरसने वाली है। शनिदेव इनको शक्ति के साथ साथ खुशियां भी देंगे इनके सभी बिगड़े हुए काम बन जाएंगे चौथा तुला राशी इस राशी के जातकों का किसी ब्यर्थ के कामों में नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपका काफी समय नुक्सान हो सकता है इस राशी के जातकों पर शनिदेव के किरपा 11 सालों तक बनी रहेगी ऐसे में आपको अपने बिजनेस में पूरा ध्यान देना चाहिए ताकि आपकी लाइफ में खुशियों का आगमन पूरी तरह से हो सके नेक्स्ट नाइन स्पिरिच्वल से बनी तराइक रिपूर्ट